Hi friends, welcome to our channel super trader Lakshya. यहाँ पे एक और वीडियो में आपका स्वागत है। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे कि आज कैसा दिन रहा। I hope आप लोग को ये समझ में आ गया होगा कि कल जो मैंने एकदम व्यू बताया था कि अगर हम पहले गिरा दिए तो बाद में उठेगा, अगर पहले उठ गया तो पहले फिर बाद में गिरेगा। लेकिन हमने क्या किया, पहले पहले नीचे की तरफ गए और ये डेटा में क्लियरली था कि नेट नेट जो क्लोजिंग है वो फ्लैटिश होने के चांसेस हैं। लेकिन लास्ट के जो 30 मिनट में मूवमेंट हुआ उसको हम फ्लैटिश नहीं कहेंगे, लेकिन लास्ट 3 बजे तक में हम ये कह सकते हैं मार्केट एकदम फ्लैट था। लेकिन उसके बाद जो चीज़ हुई है ना, आज बहुत सारे लोग रिटायर हो गए होंगे, ऑप्शन बायर और ऑप्शन सेलर भी। इसीलिए मैं नॉर्मली जो मेरा एक हैबिट है वो ये है कि ऑप्शन सेलिंग की जो पोजीशन है उसको दो ढाई बजे तक क्लोज कर देना चाहिए। आज थोड़ा सा मैंने लेट तक होल्ड किया तो उससे पहले एक स्पाइक हुआ था बड़ा लंबा ऊपर की तरफ, उसमें मेरी पोजीशन बिगड़ी। लेकिन बिगड़ने के बाद भी क्योंकि मैंने बड़ा अच्छा खासा तरीके से उसको मैनेज कर रखा था, तो फिर भी लास्ट लास्ट में होते होते तीन बजे तक में मैंने क्लोज कर दी जब एक डिप आया। लेकिन उसके बाद अगर मैंने नहीं क्लोज की होती तो वापस से वो मेरे प्रॉफिट को खा जाता, लॉस नहीं होता, प्रॉफिट को खा जाता, क्योंकि तरीके से मैंने सेलिंग की थी और मैं रिवर्सल पकड़ रहा था एकदम रेजिस्टेंस पे। तो फिलहाल मार्केट आप समझ रहे हो कैसे गिर भी रहा है, आपको लॉन्ग होने का भी मौका दे रहा है, आपको शॉर्ट करने का भी मौका दे रहा है। लेकिन पॉइंट क्या है, पॉइंट ये है कि जब वो आप ट्रस्ट नहीं कर सकते किसी पे कि यार ये बुलिश है, लगता है ये ऊपर ही जाएगा, नहीं वहाँ से पलट जाएगा, ये गिरेगा क्या, ये गिरता ही जाएगा, वहाँ से पलट जाएगा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है इस मार्केट की कि रिवर्सल जो नहीं पकड़ पाएगा बहुत मुश्किल में हो जाएगा। और रिवर्सल ऐसा नहीं है, टेक्निकली वहाँ पे सपोर्ट थे, जहाँ से आज बाउंस हुआ है वहाँ भी सपोर्ट थे, और जो रेजिस्टेंस हुआ है वो भी सपोर्ट था। आप देखेंगे अगर आवरली में जाएंगे तो 200 मूविंग एवरेज आप देखेंगे और 21 देखेंगे, दोनों देखेंगे आपका उसी के बीच में नाचा नाचा कूदी हुई है पूरी। तो फिलहाल बैंक निफ्टी 46,120 पे क्लोजिंग हुई है। मेरे हिसाब से 46,250 300 रेजिस्टेंस है। अगर हम इसके नीचे आएंगे वापस से, मतलब इसके नीचे ही रहते हैं और ऊपर से जाके वापस से नीचे आएंगे तो हम बेयरिश ही रहेंगे। अगर ऊपर जाके 46,250 300 के ऊपर ही रह जाए तब बुलिश है। 45,900 के नीचे अगर हम जाते हैं और 2-3 घंटे बिताते हैं तो वो बेयरिश साइन होगा। निफ्टी फिफ्टी की बात करें 21,980 पे क्लोजिंग है। मुझे लगता है 22,040 जो एक लेवल था, मैंने इसकी बात भी की थी, 22,040 के नीचे जब तक है बेयरिश है, उसके ऊपर ही बुलिश होगा। इमीडिएटली अगर हम बात करें तो 21,950 940 के नीचे अगर हम जाते रहे तो फिर हम 21,700 21,500 की तरफ जा सकते हैं। ओवरऑल अगर यहाँ बात करूँ तो एफआईआई का जो डेटा आया है उसके हिसाब से देखिए फ्यूचर्स में एफआईआई ने अपनी पोजीशन को फाइनली फाइनली एफआईआई ने अपनी पोजीशन जो है उसको कवर किया है, मतलब शॉर्ट जो लॉन्ग कर रखे थे उसको उन्होंने अनवाइंड किया है। तो फ्यूचर्स में तो डेफिनेटली अच्छी खासी अनवाइंडिंग हुई है एफ आई आई की, मतलब उन्होंने अगले एक्सपायरी की तरफ बुलिश नहीं गए। अब जो ओवरऑल ऑप्शन का डेटा है, क्योंकि आज एक्सपायरी है, बहुत सारी चीज़ें एक्सपायर हुई हैं, तो आज के आज जो ऑप्शन का डेटा है उसको क्लियरली रीड करना पॉसिबल नहीं होगा। लेकिन जो ओवरऑल व्यू दिख रहा है वो ये दिख रहा है कि मार्केट यहाँ से अभी भी बुलिश नहीं हुआ है। बाउंस आएगा तो फॉल आएगा, और अगर यहाँ से 400-500 पॉइंट का फॉल आया तो वहाँ से बाउंस भी आ जाएगा। तो फिर क्या करना है आपको, आपको रेंज प्ले करना पड़ेगा, रिवर्सल पकड़ने पड़ेंगे। तो सिंपल सी चीज़ है, पहले क्या आता है वो आप देख लो। अगर पहले आता है फॉल तो फिर आपको दो बजे डेढ़ बजे इस टाइम पे आपको एक बाउंस का वेट एक्सपेक्टेशन करनी चाहिए। अगर बाउंस पहले आ गया तो फिर डेफिनेटली आपको दो बजे तक में, ढाई बजे तक में फिर से उस बाउंस के बाद फॉल आएगा। तो ये टाइमिंग के हिसाब से ये सारी चीज़ें आपको रीड करनी पड़ेंगी। ये इतना आसान नहीं होता, लेकिन अगर माइंड में आपने ये हज़ारों बार देखी है, सैकड़ों बार देखी है ना, तो आपको समझ में आ जाएगा हाँ भाई क्या बात कर रहा हूँ मैं। तो मेरा मानना है एफ आई ए का डेटा कैश में बुलिश है, ओवरऑल डेटा जो है वो फ्यूचर्स में क्योंकि उन्होंने शॉर्ट किया है और अच्छा खासा क्वांटिटी शॉर्ट किया है, तो फ्यूचर्स का डेटा ये दिखाता है कि मार्केट अगर अभी अगर एक आध दिन उठ भी गया तो ऊपर बहुत ज़्यादा नहीं टिकेगा, ये एफ आई ए का डेटा कहता है। और जो रिटेलर्स हैं उनका डेटा अभी भी फ्यूचर्स में बुलिश है और थोड़ी सी उनकी पोजीशन जो है लॉन्ग शॉर्ट की है, कॉल सेलिंग पुट सेलिंग, तो वो थोड़ी सी अभी डिसाइड करना मुश्किल होगा क्योंकि आज मंथली एक्सपायरी थी, तो मंथली एक्सपायरी के बाद का जो डेटा है उसको क्लियरली आप रीड नहीं कर सकते। कल का डेटा जो आएगा शाम को उसके बेस पे हम ज़्यादा बेटर डिसीजन ले पाएंगे। तो फिलहाल के लिए रेंज बाउंड है, रेजिस्टेंस पे सेल है और आपका जो सपोर्ट है, सपोर्ट आपका forty five thousand five hundred six hundred area है, वहाँ पे सपोर्ट भी है और 46,300 पे रेजिस्टेंस है। तो 45,500 सपोर्ट और ये 700-800 पॉइंट की रेंज। निफ्टी में 21,900 सपोर्ट और twenty one thou-, twenty two thousand fifty resistance. ये ब्रो-, ये एक नैरो रेंज है, अगर ब्रॉडर रेंज बोलूँ तो one twenty, twenty two thousand one twenty आपका रेजिस्टेंस है। और इसके अलावा बात करूँ तो यहाँ पे पीएसयू ने आज फिर बाउंस दिया है, लेकिन पीएसयू बैंक जो बाउंस दे रहे हैं उसके बाद भी मेरे हिसाब से डिस्ट्रीब्यूशन चल रहा है। यहाँ पे कभी भी एक आपको एक बड़ा करेक्शन दिख सकता है क्योंकि जो पूरी रैली थी उसके बाद से हम बहुत दिन से एक ऑलमोस्ट दो हफ्ते से तीन हफ्ते से हम यहाँ पे उठा पटक चल रही है और उसके बाद हमने नया हाई नहीं बनाया है। तो हमने लो बनाया है लेकिन हाई नहीं बनाया। तो ये थोड़ा सा एक साइन दिखा रहा है कि बियर्स को इन्होंने दिया है पैसा, बुल्स को काफ़ी टेस्ट किया है। पीएसयू स्टॉक में भी, मिड कैप में भी आज मिड कैप ने बहुत शार्प रिवर्सल दिया, all thanks to expiry. Expiry के कारण माहौल सुधरा, माहौल सुधरने के कारण मिड कैप में भी बाउंस आ गया। अब कोई बोलेगा मिड कैप की एक्सपायरी नहीं थी तो ऐसा क्यों हुआ? भाई आजकल कब क्या होगा, हम मैंने कहा ना कि सपोर्ट अगर इंपॉर्टेंट है, मेजर इंडेक्स को रीड करना सीखना पड़ेगा। Nifty bank Nifty mid cap के टेक्निकल देखोगे ज़्यादा काम नहीं करेगा, और मिड कैप जिस दिन पिटाई शुरू होती है तो फिर वो गिरते जाते हैं। तो कल असली मूव होगा मेरे हिसाब से। कल का दिन अगर मार्केट बियरिश रहा तो फिर मुझे लगता है कि अगले हफ्ते से आपको अच्छी बियरिशनेस ही मिलनी चाहिए, और कल अगर मार्केट कल भी नहीं गिरा तो फिर आपको दो से तीन तारीख के बाद ही बियरिशनेस आएगी। उसके अलावा विक्स थोड़ा सा ठंडा हुआ है तो ये अच्छी बात है। अच्छी बात इसलिए क्योंकि एक्सपायरी जो प्रीमियम्स थे बहुत ज़्यादा हाई थे भाई, और प्रीमियम्स हाई होने से क्या प्रॉब्लम है कि, और विक्स भी हाई है, तो <laughs> यहाँ पे ऊपर नीचे जो फ्लक्चुएशंस थे, रेंज बहुत वाइड थी, ये एक बड़ी प्रॉब्लम थी। आप देखो ना, 300 पॉइंट नीचे, 300 350 पॉइंट ऊपर, 700 पॉइंट, और वो भी कैसे किस तरीके से जा रहा था। तो ये कम होगा अगर थोड़ा विक्स शांत हो जाए तो बेटर होगा, क्योंकि देखिए 13 के आसपास, मैं मैं कह रहा हूँ 12 विक्स पे मज़ा नहीं आता था option buying में, 13 13.5 विक्स बेस्ट था। अभी 15.5 16 विक्स में तकलीफ है, लेकिन अगर आप डायरेक्शनल ऑप्शन सेलर हो तो बढ़िया है, और डायरेक्शनल ऑप्शन सेलर को अपनी जो दुकान है वो बंद कर देनी चाहिए एक्सपायरी के एक दिन पहले, अगर आप खोले रहोगे तो आपका लॉस होगा। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान देनी है। ओवरऑल यहाँ पे ऑटो एक सेक्टर है जिस मुझे लगता है यहाँ पे एक करेक्शन आ सकता है। ऑटो सेक्टर में एक टेक्निकल करेक्शन ड्यू है और कभी भी आ सकता है, और वो करेक्शन छोटा नहीं होगा, कम से कम टेन परसेंट का करेक्शन एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। जो इसका इंडेक्स है ट्वेंटी वन थाउजेंड के आसपास टच करके आया है, उसका जो सपोर्ट होगा इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से वो होगा कम से कम उन्नीस हज़ार के, नाइनटीन थाउजेंड के आसपास। तो ये अगले कुछ महीनों की बात कर रहा हूँ, मतलब एक से डेढ़ महीने दो महीने में हो सकता है एक ठंडा कूल डाउन हो, मार्केट थोड़ा ठंडा रहे, ऑटो का थोड़ा कंसोलिडेशन हो, उसके बाद जो रैली आएगी वो आपको पकड़ने का मौका मिलेगा। लेकिन देखिए इंडेक्स गिरेगा फाइव टू एट परसेंट, स्टॉक गिर जाएंगे ट्वेंटी परसेंट, तो आपको ये थोड़ा सा देखना पड़ेगा यहाँ पे। और उसके अलावा इंडसइंड बैंक आज उठा तो लोग बोल रहे हैं कि भाई ये तो बॉटम बना लिया। नहीं भाई, इंडसइंड बैंक इसलिए उठा क्योंकि एक्सपायरी लेड मूव थे। आज स्टॉक की भी मंथली एक्सपायरी थी, तो स्टॉक की एक्सपायरी, इंडेक्स की एक्सपायरी सब मिला के इतना मिक्स मसाला हुआ है, इसलिए यहाँ पे। लेकिन ओवरऑल अगर स्ट्रक्चर बोलें तो इंडसइंड बैंक एक triple bottom kind of structure बना रहा है आ, अगर आप इसको देखेंगे। और अगर ये 1440 के एरिया को होल्ड करता है, ट्रिपल बॉटम मतलब बड़ा प्यारा स्ट्रक्चर है, बहुत कम देखने को मिलता है, अगर इसको होल्ड करता है तो ये अच्छा खासा ऊपर जा सकता है। इंडसइंड बैंक की आदत है, जब दुनिया नहीं परफॉर्म करेगी तो ये अपना एक अलग खड़ा रहता है, तो इस पर थोड़ी सी आप नज़र रख सकते हैं अगर आप बुलिश होना चाहते हैं। बाकी एक्सिस बैंक जो है वो इतना अच्छा स्ट्रक्चर नहीं है, वो एक कंसोलिडेशन में चल रहा है, ट्रायंगुलर फॉर्मेशन में है, बहुत ब्रॉडर रेंज इसकी है। और बजाज ट्विंस अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, आपको पता है। तो अच्छा परफॉर्म करने वाले सेक्टर जो हैं अगले एक दो दिन बाद ही आपको समझ में आएगा कि क्या परफॉर्म करेगा क्या नहीं। रिलायंस थोड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहा है, इसका स्ट्रक्चर मेरे को ठीक ठाक लग रहा है। अब पूरी दुनिया ने नया हाई बना लिया, सब कुछ हो गया, तो रिलायंस ने अभी तक अपना नया हाई बड़े अच्छे तरीके से नहीं बनाया कि नया हाई के बाद भी फाइव टेन परसेंट हो सकता है रिलायंस यहाँ संभालने का काम करे, हो सकता है। लेकिन टेक्निकली बोलूँ तो जहाँ पे है वहाँ पे ओवर बाइंग, ओवरबॉट एरिया कहलाता है। तो इस पर भी नज़र रखना है कि क्या ओवरबॉट से एक झटका मारेगा। लेकिन अगर झटका नहीं मारता है, क्योंकि यहाँ पे एक डिप आनी चाहिए 28, 28, 20 तक, और उसके बाद जब ऊपर जाए तो ये ब्रेकआउट है, क्योंकि यहीं से ब्रेकआउट हो जाएगा तो फिर ये दिक्कत है। तो थोड़ा एक डिप आए फिर ब्रेकआउट हो तो बेटर है। और अगर नहीं ब्रेकआउट कर पा रहा है अगले दो से तीन दिन तो एक डिप यहाँ पे ड्यू है twenty eight thousand, twenty eight hundred तक की।
तो यही है फिलहाल मार्केट का हाल। यूएस मार्केट थोड़ा ऊपर खुला, फिर वहाँ से नीचे आया। तो यूएस मार्केट भी करेक्शन ड्यू है, इंडियन मार्केट करेक्शन ऑलरेडी झटके मार रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन चल रहा है, इलेक्शन का माहौल और बहुत सारी चीज़ें मार्च में आने वाली हैं, डेट भी अनाउंस होने वाली है, तो काफ़ी इवेंटफुल महीना रहने वाला है, मौके बहुत मिलेंगे। आज बस यही लर्निंग है कि बहुत सारे लोग आज जुए की तरह ट्रेडिंग किए। मेरा सिर्फ यही कहना है भाई, मैं ऑप्शन बायर हूँ, हार्ड कोर ऑप्शन बायर। मैंने जीवन में 99% option buying ही की है, 1% ऑप्शन सेलिंग की है। तो अभी मैंने 2-3 दिन से ऑप्शन सेलिंग की है, वो भी डायरेक्शनल सोच वही रखी कि मैं किधर जाएगा मार्केट और उसके हिसाब से फिर थोड़ी दूर के प्रीमियम जिसमें प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट ज़्यादा हो और रिस्क कम हो, वो वाले सेल करने की कोशिश की। मेरे को कंसिस्टेंसी दिख रही है, मेरे को स्ट्रेस नहीं मिल रहा है, मेरे को बहुत अच्छा फील हो रहा है, माइंड सर दर्द नहीं हो रहा है। कल मैंने आपको बताया था कि बहुत बुरी हालत थी मेरी, आज मैं अच्छा फील कर रहा हूँ, जबकि आज का मार्केट सर दर्द वाला मार्केट था ऑप्शन बायर के लिए। तो ये चीज़ें, मैं ये नहीं कह रहा कि आप option buying ना करो, मैं भी option buying करूँगा, लेकिन देख के, सोच के, समझ के करो। और अगर आपको लग रहा है कि मैं देख नहीं पाने वाला हूँ, क्योंकि आप देख रहे हो ना 5-5 मिनट में 200-200 पॉइंट के कैंडल बन रहे हैं, अगर आप नहीं देख पाने वाले हो तो ऑप्शन सेलिंग बेटर है, क्योंकि उसमें आपको दूर का बेच के बैठना है, क्योंकि टाइम वो अपने आप जो टाइम बीत रहा है ना उसमें वो टिके होगा। लेकिन अगर आप ऑप्शन बायर हो और देख भी नहीं रहे हो तो फिर आप गलती कर रहे हो, फिर आप मत करो, ट्रेडिंग बेटर है। और सीखना है, समझना है तो वीडियो के पिन कमेंट में लिंक है हमारे scalping और स्विंग कोर्स का, A to Z प्रोग्राम का और हमारे फ्री Telegram चैनल का, जहाँ पे आप अपना व्यू दे देते हैं। यहाँ पे जो भी बातें मैं कर रहा हूँ ये आज कर रहा हूँ, मार्केट कल खुलेगा, तो इसके बाद कुछ अगर अपडेट्स होते हैं, कुछ नया सोच होता है, व्यू होता है, तो मैं अपने फ्री Telegram चैनल में मुफ्त में देता हूँ। आज एक भाई साहब आए, बड़ी अच्छी कहानी है। एक भाई साहब आए, बोले इतना कमाते हो तो फ्री में क्यों नहीं सिखाते हो? मैंने कहा अंबानी जी नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 गए, अदानी जी गए, कुछ फ्री में तो नहीं मिला, जियो में आज भी बिल पे कर रहे हो, राइट। अभी मैं कायरोप्रैक्टर के जा रहा हूँ। कई लोग बोलते हैं कि मैं सुधर नहीं पा रहा हूँ, मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूँ। मैं कायरोप्रैक्टर के गया, मैंने बोला कि सर मेरे यहाँ पे दिक्कत होती है, दर्द होता है, क्या करूँ, ये जो आप करा रहे हो क्या इससे ठीक हो जाएगा? उन्होंने बोला हम तो अपना काम कर रहे हैं, आपको भी अपना काम करना पड़ेगा, आदतें सुधारनी पड़ेंगी, अपने आप को थोड़ी थोड़ी एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, स्ट्रेचिंग करनी पड़ेगी। और वहाँ पे 2000 रुपये एक सेशन का लगता है, एक सेशन का 2000 रुपये, 5 सेशन करने पड़ते हैं, 10,000 रुपये। 1500 का scalping का कोर्स है। 50 बार लोग पूछते हैं लेने के पहले, पूरी गरीबी की दास्तान सुना देते हैं। करना ट्रेडिंग की है और हर हफ्ते 50,000 गवाते हैं। जवाब आपको मिल गया होगा। Thank you very much, see you soon.